दुरके पुलिस की आंख में धूल जोक कर आरोपियों ने एक बार फिर बड़े अपरात को अंजाम दिया है इस बार आरोपियों ने एक टिमबर विवसाई को बंदख बना कर डखैती की घटना को अंजाम दिया साथ ही उन डखैतों के होसले इतने बुलन नजर आये कि बाकाइदा उन आरोपियों ने पार्टी मना कर बाकाइदा नशा का सेवन कर घर में रखे नगदी, रकम और सोने की जेवरात को लूट कर फरार हो गए दुरुके पुलगाँ थाना शेतर में बीती रात टिमबर विवसाई के घर डखैती हो गई, पांसे छे नकाब पोशों ने विवसाई के घर धावा बोला और उसके हाथ पेर बान कर घर में रखे नगदी वो 35 सोना लूट कर फरार हो गए इस घटना में डखैतों ने घर में पीछे दरवाजे का ताला तोड़ कर घुसे, डखैती के सुचना मिलने पर दुर्ग पुलिस विभाग में खलबली मच गई, आनन फानन में आला अधिकारी मौके पर पहुँचे, पुलगाँ पुलिस वो एंटी क्राइम एंड साइबर यूनिट ने मामले में जान शुरू कर दी है, बता दें रसमडा में दुर्ग राजन गाउं बाइपास रोड पर इस्तित दिलिप टिंबर के संचालक दिलिप मिच्रा का घर है, रात में वे अपनी परिवार के साथ सोहे थे, इस दोरान आधा दरजन से अधिक नकाब अलमारी में रखे लगबख 35 तोला सोना पर हां साथ किया, इसके बाद मौके से फरार भी हो गए, पुलिस ने बताया है कि घटना शुकरवार वशनिवार के दरम्यानी रात धाई बज़े की है। झाल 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 पुलगां थाना और एंटी क्राइमेंट साइबर यूनिट की टीम भी मौके पर पहुंची पुलीस के मताबिक दिलिप मिश्रा की फरनीचर की दुकान है और आरा मिल भी है घर पी वहाँ पर बनाये हुआ है वहीं दूसरा मकान दुर्ग में भी है दुकान में लगे सिसी टीवी कैमरे में नकाब पोश्ट कैद हो गए है फुटेज के आधार पर आरोपियों की खोच बीन की जा रही है वारदाद के तरीके से आशंका जताए जा रही है कि इसमें बहारी पेशेवर अपरादी गिरों का हाथ है अक्सरमक्ति प्रदेश और राजस्थान के सिमावर्ती जिलों का गिरो ऐसी घटनाओं को अंजाम देता है ये गिरो रास्टी राजमार के किनारे लगे घरों को निशाना बनाते हैं ट्रक से उतरते हैं और वारदा को अंजाम दे कर भाग भी जाते हैं फिलहाल पुलिस ٹیम मामले में आरोपियों की खोश्बिन में जुड़ गई है इस और आन पिरित परिवार ने अपने प्रतिकरी आईस प्रकार से दी मेरे कमरे के तरफ से खिड़की के तरफ से टॉर्च का रोशनी मेरे रूम में आया तो मेरे को लगा कि मेरे कमरे के बैक साइड में कोई है, मैं उठी हूँ, उठके थोड़ा सा पानी पी, मोबाइल देखी तो दो बच के 46 मिनेट हो रहा था, तब तक उन लोग किधर से आयो तो मैं उस समय नहीं जानती हूँ, मेरे कमरे का दरवाजा पिकने लगे थे कि खोलो नहीं रहे थे कि लोग इंटर लोग है, कितना दर तक की खोलेंगे तब तक पुलीस को फोन करते हैं, पर मेरे हजबेन नीन में थे, उनकी हमत ही नहीं हूँ फोन करने की, अब लोग तोड के अंदर घुज गये, पांच लोग थे, दो अधेर थे, तीन लड़के जैसे थे, अधेर जो था, वो 55 साल के करीब पर रहा होगा, बार बार ऐसे लकडी से भीड़ा के, बता कहा है समान, मेरे कान का उतरवाए, एक चैन उतरवाए, मेरे हजबेन का अंगुठी उतरवाए, वो हमने दे दिया, फिर लोग ने बुले कि आपके घर में माल तो होगा, चारो त मेरे कान कायश आचकाल रहता नहीं, पचीस अजार रुपिया था, वो भी आश्चनी वारे तो लेबर प्रमेंट के लिए, सोना में पहले यहां रखती नहीं थी, सोना हमेशा में अपने सेफर साइग में दूर्ग में अपने माय के पर रखती हूँ, लेकिन अभी कुछ श जब उन लोग तोड़े हैं, अलमारी तो उनको पूरा पोटली मिला, लेकिन उस पोटली को लेकि उन लोग भागे नहीं, उस पोटली को पुरा खोल खोल के, एक एक औरनमेंट, डिबबा फिकते गए, अपने बनियाइन के अंदर रखते गए, और पूरा गहना रखने के जबाद में, उसमें एक दो पीतल का भी गहना था, उनलोग पहचान के फेक दिये, रखम का अंदाज तो मैं नहीं बता पाऊंगी, लेकिन सोना 35 तोला था और शिलर गहना उसमें नहीं था, बिलकुल भी, उसमें जो भी समान था, 58 ग्राम का एक कंगन था, बच्पन ग्रा का मनलब धाई तोले का, एक टोकनी सेट था, फिर धाई तोले का एक और सेट था, दस ग्राम के मेरे बेटे का ब्रेसलेट था, 12 ग्राम का, मेरे बेटे का चैन था, मेरे हस्बेन का चैन था, 15 ग्राम का, और यहां के थे नहीं, मैं उनको देखी कभी नहीं हूँ, लेकिन एक दिन पहले कुछ-कुछ संदिक धवातावरन मेरे को अपने मन में ही लग रहा था, क्योंकि मेरा डॉग भुकता नहीं है, और रात में नो बजे जब मैं गेट खुल के निकली, तो मेरा कुट्ता पीछे के त तो मेरे हजबन ठक हुए थे काम करके बोले कि कुट्तों का काम भुकना है, चलो सोते हैं, कुछ नहीं है, लेकिन और कोई कुट्ता नहीं भुक रहा था, सिर्फ वही भुक रही थी, लेकिन कल रात को घटना को अंजाम देने के बाद, उनके जाने के बाद, जब मैं बाहर निकली हूं, तो मेरा जो डॉगी था, वो इदम सहम के उस पेड के नीचे बैठा हुआ था, बारकर दोनों अंदर सोय हुए थे, भाषा में MP का टच था, बना के बोल रहे थे कि क्या बोल रहे थे मेरे को नहीं मालूम है, लेकिन भाषा जो थी उनकी, खड़ी बोली, दिद् मेरे हस्बेंट को, बस बोलते थे कि पता बता, ऐसे का पता बता, तो मेरे को जान का बहुत ज़्यादा डर लग रहा था, तो मैं बोली कि इनसे मत पूछिये, जो 35 ला सोना मैं दे सकती हूं, तो पैसा रहता तो पैसा भी देती, क्योंकि आप लोग के समने तो मैं कुछ कर नहीं परम दी, जब चुननी से मेरे मूं को बांधे, तो मैं बोली कि इतना कड़ा यदि मेरे हस्बेंट का बांधोगे ना, तो उनका सांस रूख जाएगा, तो बोले कि नहीं बांध रहे हैं, उन लोग ना को आप कुछ नहीं बांधे, बस पैसे बांधेते, उनका हाथ बांधेते, और बकाइदा हम लोग को लेटा करके, और मेरे AC का जो कमफर्टर है, उसको उड़ा दिये थे उन लोग, कि चैन से सोग, किसी प्रकार का हल्ला मत करो, और किसी को खबर करने की कोशिस करोगे, तो रात को हम फिर आएंगे, सारा उमीद तो मेरे को अपने, अपन रजिस्टर में, 112 को मेरे हजबन ने फोन किया, और जैसे ही मैं अपने घर फोन की हूँ, तो मेरे देवर हैं जो राइपूर से हैं, जो जहां से सुना है, एक दूसरे को इन लोगों ने फोन किया, और जब 112 वाले आया थे तो, इस समय तो कुछ भी नहीं हो पा रहा था, क् मैं लोग एक जन्ते पर जाके पर ईक जन्को लोगा है था, मैं बार-बार बहुत ही तिकि सर मेरे मोबाइल को आप लोग ट्रेस करिए, मेरे मोबाइल और मेरे हजबन की मोबाइल में फोन करिए, और और युमन उतना भी नहीं कर पा रहा थे, लेकिन जब टिम अपने के 48 मश है पांच आदे मी हमारे रूम में आये हमको बंधक बनाके पूरकर दिया मेरा हाथ पेर और मूपर हो भी बांदिया उसके पाद उनका उनका कहा है पैसा रखे हो क्या रखे हो हमको बता रहुन को पाओ लिए जो-दो-बॉर मार नहीं वो-ऩपार मारा नहीं हो ने बस बांन के उलमारी क्वड़ना चालुग किया है उसमें जो नगत पैसा और जो सोना था उसका पूरा उनहें भारना चालुग किया और फिर पूरा इकठा किया उसके बाद बुले ना पुलीस में कंप्रेंट करना और ना कुछ करना गोशते पहले, तो हमारे ढोने मावाईल ही क सब्सक्राइब देखके तो उनका नहीं लग रहा था कि यह चत्की सब्सक्राइब के हैं और जो बात्सीत करने से भी ऐसा लग रहा था बहार की मतलब कुछ साउथ टन या अलका अब भी आपी टाजी स्टेक्म लग रहे था वो चड़ी बनियान में थे तो उनका बांदा बता आदा इस कारफ इस सेरपे गम्शां के बना ही उगा था अभी अब इस हमने फिर करीबन 4-7-4 बजे सवर 112 फोन किया बेसमडबाद उनकी सरवीस आगे इसके बाद जो हमारा समध्धी छेतरन जोरा वहां से पोलीस आगे इस वाद DSP, SP, IG पूरा विजिट हुआ आपका डॉग स्कॉड भी आ था उन्होंने पूरा सरवी किया डॉग स्कॉड मन ले जाके दुरूग की फोरेंस लेकिन जैसी करवाई सुबेस हम देख रहे हैं पुलिस परसासन कर रहे हैं अभी भी क्राइम स्कॉड की काफी आफिसर्ज बैटे हुए हैं आपका बता दें दुरूग पुलीस के नाक में दम कर देने वाला एक मामला अब तक पुलीस ने हल नहीं कर पाया है जिसमें ग्राम गनियारी में हुए दोरे हत्याकान के आरोपी अब तक पुलीस की गिरबते से बाहर हैं और ऐसे में आज हुए इस डखैती की घटना ने दुर्ग पुलिस को उल्चा कर रख डाला है देखना होगा दुर्ग पुलिस इस मामले में कब तक फरार हुए आरोपियों पर शिकंजा करती है और उन्हें सलाखों के पीछे डखिलती है एस ही इन निउस के लिए दुर्ग से नसीम फारुकी की रिपोर्ट